नमस्कार, आपका स्वागत है SHIVALIK JOURNAL में। मैं हूं अरुणेंद्र कुमार। एक खबर जो कि शायद मेन स्ट्रीम मीडिया में नहीं आई, एक खबर जिसे इस देश को जानना चाहिए था कि किस तरीके से इस देश में आज भी हमारे भारतीय सेना के जवानों के साथ जो दुर्व्यवहार होता है, जिस तरीके की उनके साथ अ, हरकत की जाती है, वो भी किसी और के द्वारा नहीं, उन्हीं लोगों द्वारा जो कि अ, कानून के रखवाले कहे जाते हैं, जो कि अ, जिनके ऊपर दारमदार होता है कि वो लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करेंगे और न्याय दिलाएंगे लोगों का। जी हाँ, ये मामला जो है वो अ, पंजाब का है, जहां पर एक भारतीय सेना के जवान जिनका नाम अ, नायक अरविंदर सिंह है, उन्होंने ये आरोप लगाया है कि उनके साथ पुलिस स्टेशन में पहले तो मारपीट की गई, उनके कपड़े उतारे गए और सबसे बड़ी बात जो कि सिख धर्म की सबसे बड़ी शान कहा जाता है, जिसे जो कि इज्जत होती है, उनकी पगड़ी, उसे भी उतरवाया गया या कहे मारपीट के दौरान उसे भी उतारा गया। आपको बता दूं, ये पूरा मामला तब शुरू होता है जब अ, जो अरविंदर सिंह हैं, नायक अरविंदर सिंह जो हैं, अ, वो पुलिस स्टेशन जाते हैं। आपको पहले ये बता दूं कि ये पूरा मामला किस लिए शुरू हुआ। दरअसल अ, नायक अरविंदर सिंह जो हैं वो भटिंडा में इस वक्त सिग्नल्स कोर्स में, कोर में जो हैं वो पोस्टेड हैं। उनका, उनकी पत्नी से पिछले कुछ दिनों से विवाद चल रहा है, जो कि पंजाब पुलिस में ही हेड कांस्टेबल है। अ, उनकी पत्नी जो है वो मुल्लापुरा जो थाना है उसमें पोस्टेड है। अ, बीते नवंबर में 2023 में उनकी, उन्हों जो है, अ, वो अपनी पत्नी से और एक नवजात बच्चे से मिलने, अ, थाने में गए हुए थे, जहां पर, अ, वहीं के जो पुलिस वाले थे, बाकी पुलिस वाले थे, उन्होंने जो है अरविंदर को बहुत धमकाया, उनके साथ बदतमीज़ी भी की, जिसके बाद उनको कहा गया कि वो, अ, सेक्टर 11 जा करके चंडीगढ़ वहां पर अपनी, अ, रिपोर्ट दर्ज कराएं। सेक्टर 11 जो पुलिस स्टेशन है वहां पर जाकर के अपनी पुलिस, अ, रिपोर्ट दर्ज कराएं। लेकिन जब वो वहां पहुंचे तो उनके साथ, अ, जो प-, वहां के जो एसएचओ थे और एक जो कांस्टेबल था, उसने उनके साथ मारपीट की और यही नहीं, मारपीट के साथ साथ उनके कपड़े उतारे, उनकी पगड़ी उतारी और उनसे कोरे कागज़ पर साइन भी करवाए और उनसे दो अलग-अलग स्टेटमेंट भी लिखवाए गए। इस बात की शिकायत, अ, जब, अ, अ, नायक अरविंदर सिंह ने वहाँ के एसएसपी से की तो उस शिकायत का कोई उन्हें जवाब नहीं मिला। अ, वो काफ़ी दिनों तक इसका इंतज़ार करते रहे, लेकिन फिर उन्होंने अपने, अ, कमांडिंग ऑफिसर को, अ, जो कि उस वक्त, अ, जो कि, अ, मृणाल ठाकुर जो हैं, वो मृणाल मेहता माफ़ कीजिएगा, जो हैं कमांडिंग ऑफिसर, उनको उन्होंने इस पूरे मामले की जानकारी दी, जिसके बाद कमांडिंग ऑफिसर ने सीधे डीजीपी को इस मामले को उनको उनके संज्ञान में लाया इस मामले को और इस पर अपना रोष भी व्यक्त किया। उन्होंने कहा कि इस तरीके की जो हरकत जो है वो भारतीय सेना के जवान के साथ की गई है। ये सिर्फ उस जवान का ही अपमान नहीं था बल्कि पूरी भारतीय सेना का अपमान था। उन्होंने ये भी कहा कि जिस तरीके से जो पुलिस है, उनके जो आवारा अफसर हैं, अगर इसी तरीके की हरकत करते रहेंगे तो कहीं ना कहीं हो सकता है कि उनका जो विश्वास है कानून, जो लोगों का विश्वास है कानून पर से उठ जाएगा। आगे उन्होंने ये भी कहा कि जिस तरीके से उस जवान की पगड़ी के साथ मजाक, पगड़ी के साथ जो छेड़छाड़ की गई, वो भी कहीं ना कहीं बहुत लोगों के धर्म को एक तरीके से कहीं ना कहीं उनकी आस्था को क्षति पहुंचाई गई है, उनके आस्था के साथ खिलवाड़ किया गया और इसीलिए उन्होंने सिख धर्म की जो, जो लोग होते हैं, जो उनको भी एक पत्र लिखा है और इस मामले को उनके भी संज्ञान में लाया है। इसके बाद जब उसके बाद भी जब और अरविंदर सिंह ने ये भी कहा कि जो उनका मामला था उसे उसी थाने में, सेक्टर 11 के ही थाने में जांच के लिए भेज दिया गया। अब उनका कहना ये था कि उसी थाने में अगर उस मामले को जांच के लिए भेज दिया जाएगा तो उस पर तो जांच होने से रही, क्योंकि वहीं के पुलिस अधिकारियों के खिलाफ केस है, वहीं के पुलिस वालों ने उनके साथ मारपीट की है, अभद्रता की है और ऐसे में उसी पुलिस स्टेशन में उस केस का जाना कहीं ना कहीं एक तरीके से ये दिखा रहा था कि पुलिस गोलमोल रवैया इस पूरे मामले में अपना रही थी। इसके बाद जो नायक अरविंदर सिंह थे, उन्होंने जो ये केस था उसको एक दूसरे डीएसपी को सौंपने के लिए कहा था, जिसका भी कोई जवाब पुलिस की तरफ से उन्हें नहीं दिया गया। लास्ट में थक हार करके नायक अरविंदर सिंह ने फरवरी के महीने में 2024 में उन्होंने पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट का रुख किया, जहां पर हाईकोर्ट को उन्होंने अपनी सारी जो उनके साथ आप बीती हुई वो सुनाई और इसके बाद हाईकोर्ट ने जो है पंजाब और हाईकोर्ट, जो पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट है, उसने सेक्टर 11 के पुलिस स्टेशन को ये निर्देश दिया है कि नवंबर में जिस तारीख को उन्होंने बताया कि 23 नवंबर 2023 को वो उस थाने में गए थे और फिर उसके बाद वो वहाँ से जो सेक्टर 11 के थाने में गए थे जिस डेट को, उस डेट का जो डेटा है, उस देश का डेट का जो उस तारीख का जो सीसीटीवी डेटा है उसको रिजर्व किया जाए, उसको सुरक्षित रखा जाए और 21 तारीख को, 21 फरवरी को उन्हें अगली तारीख दी गई है, जिसको दिल्ली जो पंजाब की जो चंडीगढ़ पुलिस है, जो कि सेक्टर 11 की जो पुलिस है, उसे उस डेटा को, सीसीटीवी फुटेज को कोर्ट में पेश करना होगा। कहीं ना कहीं ऐसे मामले जो हैं वो बड़े मीडिया हाउस में नहीं आ पाते, लेकिन इस तरीके का व्यवहार किसी भी तरीके से जायज़ नहीं ठहराया जा सकता। गलती किसकी है, क्यों है, इसके लिए अदालतें हैं। पुलिस वाले जिस तरीके से एक तरीके से पर्सनली इन्वॉल्व होकर के इस चीज़ को देख रहे थे, हो सकता है कि जो नायक अरविंदर सिंह हैं उनकी पत्नी पुलिस में है और जो पुलिस में ही और जो जवान थे वो उनके साथी थे, इसलिए उन्होंने इस तरीके की हरकत की। लेकिन उन सबको ये तो ज़रूर पता ही होगा कि वो जो जवान है वो Indian Army का जवान है और वो एक सिख पगड़ीधारी जवान है, तो कम से कम एक जवान के साथ इस तरीके का व्यवहार नहीं होना चाहिए, चाहे उसके धार्मिक आधार पर हो, चाहे वो उसके सेना के आधार पर हो। किसी भी तरीके से एक आम आदमी के साथ भी इस तरीके का व्यवहार पुलिस को तो नहीं किया जाना चाहिए। जबकि जो पुलिस है वो हमेशा कहती है कि हम आपके साथ हैं, हम आपके हर उसमें साथ में हैं। तो इस तरीके की जो हरकत है जो पुलिस द्वारा की गई, चंडीगढ़ पुलिस द्वारा की गई, वो कहीं ना कहीं शर्मनाक है और कहीं ना कहीं इस पर रक्षा मंत्रालय को भी एक्शन लेना चाहिए, रक्षा मंत्रालय को भी इस पर तुरंत कार्रवाई करनी चाहिए, क्योंकि जिस तरीके से ये पूरा मामला है जिसमें जवान के साथ अभद्रता हुई और जवान बहुत दावे के साथ कह रहा है कि उसकी ये पूरी जो उसके साथ जो हरकत हुई, उसके कपड़े उतारे गए, उसके साथ मारपीट हुई, इसका पूरा बाकायदा वीडियो भी बनाया गया है। वीडियो भी मान लीजिए आप एक तो आप उसके साथ गलत कर रहे हैं, ऊपर से उसका वीडियो भी बना रहे हैं ताकि उसको आगे चल करके आप और शर्मिंदगी महसूस करा सकें, उसकी बेइज्जती कर सकें। इस तरीके से भी उसके साथ ये सारी हरकतें की गई हैं और उसका स्टेटमेंट लिया गया, ब्लैंक के पेपर्स पर उससे साइन करवाए गए। ये कहीं ना कहीं दिखाता है कि जो कानून है वो कहीं ना कहीं लचर और कहीं ना कहीं एक तरीके से अपने आप को जिस तरीके से उन्होंने प्रेजेंट किया है चंडीगढ़ पुलिस ने, वो कहीं ना कहीं उसकी छवि भी धूमिल करता है। ये मामला बहुत कम न्यूज़पेपर्स में आया है, न्यूज़ में आया है, लेकिन कहीं पर भी बड़े मीडिया हाउसेज में इसकी कोई चर्चा नहीं है, बड़े मीडिया हाउसेज में इसका कोई भी जिक्र नहीं है, जबकि ऐसी न्यूज़ों को प्राथमिकता से दिखाया जाना चाहिए कि किस तरीके से सलूक हो रहा है हमारे देश में, हमारे ही देश की पुलिस द्वारा हमारे ही देश के जवानों के साथ। आपका इस पूरी खबर पर क्या कहना है हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। जय हिंद, जय भारत।